तो यार आज जो मैं वीडियो लाया हूँ एक LED TV के उपन आया हूँ और इसकी जो प्रोब्लम में आपको बता दू इसमें इसका मेन मदरबोर्ट कराब है ठीक है तो मैंने आल्रेडी सब खोल खाल कर रखी रखा हूँ सिद्धे आपको सिंपल दरीके में बताऊंगों कि आप आल्रेडी सब कुछ पता कर चुका हूँ इसके बारें यह 32 इंज कप LED TV है तो नॉर्मल सी बात है कि 12 वाट पर ही वर्क करता है और इसकी LED से देखकर पता चल रहा है कि 9 HD पैनल है कैसे क्योंकि इसमें इसमें 5 पैर है यह देख लीजिए और यह हमारा इधर VCC है तो हम इसे निकाल लेता है अलुडियस को इस तरह से और इसकी बैग लेट को ठीक है और इससे खोल लेते हैं इस तरह से कि इसमें टाइम बेश्ट होता है इसलिए और इसे निखाल कर साइड रख देते हैं तो सबसे पहले हम लगाएंगे एलवीडियस अप एलवीडियस तो लगा देंगे पर केसे लगानी कहां लगानी है सबसे पहले आपको ध्यान देना चाहिए क्योंकि आपने थोड़ी सी सबसे पहले हैं यहां आप लिक्ता रहेता है कि वीचि कौन सा तो देखिए चोट इस सबसे पहले हो यह इसे बता कर देता हूं यहां पर देखिए यहां पर यह पको बना है तो समझेंद के जो है यह हमारे वीचिज है है तो इधर हम 20 जिक लगा देंगे यह वाला सिंपल है कोई बड़ी बात नहीं या लगाना यह लगा दिया और इसके बाद जो हमारा बैग लेड है यह बैग लेड लगा देंगा मैं आपर इसके बैग लेड के जेग में इस तरह से बैग लेड का लग गया और आप इसमें हम कुन सा यह देखे यहां पर यह लिखा है 5 watt और R G I R G N यह मनलब sensor के लिए हो गए यह जो 5 watt है sensor में जो voltage आएंगी उसका है यह आर रेड लेड के लिए जिए जिए ग्रिन लेड के लिए IR यानि sensor remote sensor करने के लिए ठीक है और यह G N यानि की ground तो इसे मैं यहां पर install कर दूँगा और इसमें हमारी में काट के वायर लगाएंगे यहां पर ठीक है तो मैं यहां पर solding कर देता हूं और साइट solding करना हूं और यह हमारे जो में वायर इसे लगा देना है आपके बास card हो तो वह भी लगा सकते है और solding कर भी लगा सकते है कोई दिक्कत नहीं है यह लग गई है ठीक है अब इसे लगाते हैं बोड में मैं ने बोड में लगा दिया बटन दबाता हूं और देखे इंडिकेटर लेट आ चुकिया तो आप रिमोट में सेल डालते हैं है इसे निकालता है इसमें डालता है तो ठीक है इसे चालू करते हैं और इसका रिजूलेशन में हमें सेट करना है क्योंकि इसमें थोड़ी मैपिंग की प्रोब्लम आ रही है तो देखें यह इस तरह से चल रहा है तो सबसे बिलाएं इसका सर्विसमेनल खोलेंगे और इसका सर्विसमेनल कोड है इंपूट 1150 तो यहां पर तो इंपूट तो लिखा नहीं है तो इसमें कहीं बंदे कंफ्यूज हो जाते हैं तो इंपूट की जगा आप सोर्स भी लगा सकते हो कोई दिखकर नहीं आगी तो मैं दबाता हूं सोर्स 1150 यह आ गया तो देखें हमें कुछ आ गया पर थोड़ा डंका नहीं दिखैंगे तो सबसे भी मिच्वा तो मैं जाएंगे और यहां पैनलॉल कर दीख रहा है इस कापनल कर करेंगे है अब पैनल कांट्रोल में तो WHY कर देखें है कि यह एक उनजाद बीट है कि इस कालर अदिप इससकों कम करके देखते हैं मैंने वीडियो लगा दिया है अभी 10 विट पर सेटे तो मैं इसे बढ़ाता हूं थोड़ा 12 विट हो गया नहीं काम दिया देखे 6 विट पर एकदम मस्त हो गया और 6 के बार डायट 8 आ रहा है तो यह थोड़ा खराब दिक्रस लिए 6 विट पर एकदम उख्यों हो गया यह दे कोई दिक्कत नहीं आएगी इस तरह से यह देखे तो आप इस तरह से इसमें नया मदरबोर्ट लगा सकते बड़ी असान है इसमें कोई समस्या नहीं होगी बस कुछ चीजों को आपको ध्यान देना सदा सबसे पहले आपको पैनल के विससी देखना है कि कितने वोल्टेज पहले तो उसके सबसे वोल्टेज देता है कोई कम ज़्यादा नहीं करता है जो एक दम फिक्स है वही वोल्टेज देगा उससे को समस्या नहीं आती है तो बास अब इक लिए इतना ही मिलते है नेक्स्ट वीडियो में